Hello everyone, welcome back to Bhumika Ki Kitchen. तो आज मैं एक बहुत ही हेल्दी सी पालक और दाल वाली दलिए की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए हम ये हेल्दी सी दलिया बनाते हैं। तो इसे बनाने के लिए आपके पास घर पे जितनी भी तरह की दालें हैं, उन दालों को आप सेम क्वांटिटी में एक कटोरी भर के ले लीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने पांच तरह की दाल ली है। तो अभी इसे हम एक बड़े से बाउल में डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम उसी कटोरी से एक कटोरी यहाँ पर दलिया लेंगे और उसको भी हम इसमें डाल देंगे और इसके बाद हम इसे अच्छे से तीन चार बार पानी से वॉश कर लेंगे। तो ये देखिए, इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अभी इसे हम कुकर में डाल देंगे और इसके बाद हम उसी कटोरी से इसमें हम छः कटोरी पानी डालेंगे और इसके बाद हम इसमें नमक ऐड करेंगे और हल्दी पाउडर, और इसमें हम कोई भी मसाला नहीं डालेंगे अभी। और इसके बाद हम इसको अच्छे से बंद करके मीडियम फ्लेम पर तीन से चार विसल आने तक इसे पका लेंगे। जब तक ये पक रहा है तब तक हम इसके आगे की तैयारी पूरी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लगभग डेढ़ सौ ग्राम पालक ले ली है, जिसको कि अच्छे से मैंने वॉश करके रफली कट कर लिया था। अभी इसे हम ग्राइंडर जार में डाल देंगे और यहाँ पर मैंने थोड़ी सी धनिया की पत्ती इसमें डाली है और फिर हम थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक बारीक सा पेस्ट बना लेंगे। तो अभी मैंने गैस पर एक कढ़ाई चढ़ा दी है और उसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है। जब हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो उसमें मैंने हाफ टेबल स्पून जीरा और थोड़ी सी हींग डाली है। जब ये अच्छे से पक जाएगा तो इसमें हम एक मीडियम साइज़ की प्याज को, जिसको कि मैंने बिल्कुल फाइन चॉप किया था, इसमें डाल देंगे। और इसी के साथ हम इसमें वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़ी सी हरी मिर्च इसमें डाल देंगे, जिसको कि मैंने बारीक बारीक सा चॉप कर लिया था। इन सबको डालकर हम प्याज को बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। जब हमारी प्याज अच्छे से पक जाएगी तब इसमें हम एक मीडियम साइज का टमाटर बारीक बारीक सा चॉप करके डाल देंगे।
और इसके बाद हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। और इसी के साथ हम इसमें हल्दी, धनिया और लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। अगर आपको इसमें गरम मसाले का फ्लेवर अच्छा लगता है तो उसे भी आप डाल सकते हैं। इन सबको डालकर अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। और जब इसमें से ऑयल सेपरेट होने लगेगा तब तक हम इसे पकाएँगे। फिर इसमें हम ये पालक की प्यूरी ऐड कर देंगे और इसी के साथ हम इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे। इन सबको डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसे ढककर मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। तो ये देखिए पाँच मिनट हो गए हैं और इसके ऊपर बिल्कुल ऑयल आने लगा है। तो अभी इसे हम अच्छे से चला देंगे और ये हमारी पालक अच्छे से पक गई है, क्योंकि पालक को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो चलिए हम ये अपनी दलिया भी देख लेते हैं। तो हमारी दलिया बिल्कुल परफेक्ट बनी हुई है। तो अभी इसमें हम पालक में ये दलिया ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने पूरी दलिया नहीं ऐड करी है और इसको डालकर हम अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। अगर ये आपको ज़्यादा गाढ़ी लग रही है तो इसमें आप गर्म पानी ऐड करके इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर सकते हैं, पर मुझे अभी ये परफेक्ट लग रही है तो इसमें मैं पानी नहीं ऐड करूँगी। अभी इसका हम तड़का रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक चमचे में मैंने देसी घी ले लिया है और इसमें मैंने बारीक बारीक सी चॉप की हुई लहसुन और सूखी लाल मिर्च इसमें डाल दिया है। और इसके बाद हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और इसे हम अच्छी तरह से पका लेंगे। इसके बाद हम इसे तड़के को दलिए के ऊपर डाल देंगे और ये हमारा बिल्कुल टेस्टी और हेल्दी दलिया रेडी हो गई। तो अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और ये हेल्दी सी दलिया आप ज़रूर बनाइएगा। Thank you.